Hello friends, welcome to Roli's kitchen and lifestyle. तो आज मैं बना रही हूँ आलू और मूंग दाल की बड़ियाँ, जिसे आप साल भर स्टोर करके रख सकते हैं और जब भी आपका मन चाहे तब आप इसकी सब्जियाँ बनाकर खा सकते हैं। और इसी की सब्जी बहुत अलग अलग तरह से बनती है, वो रेसिपी भी मैं आप लोगों के साथ ज़रूर शेयर करूँगी। तो पहले हम बना लेते हैं आलू और मूंग दाल की बड़ियाँ। तो इसके लिए हमने आधा किलो आलू ले लिया है और इसे हमने उबाल लिया है, छील कर हम ले लेंगे। थोड़ी सी मेथी है, मेथी के पत्ते मैंने फाइन चॉप करके रख लिए हैं। तो और एक टुकड़ा अदरक का है, अदरक भी हमने ले लिया है। तो आधी हम मेथी के पत्तों से बनाएँगे और आधे को हम धनिया के पत्तों से बनाएँगे। तो धनिया पत्ता भी मैं काट लूँगी अलग से। और हींग इसमें ऐड करना है हमें, तो एक चम्मच के करीब हमें हींग की ज़रूरत पड़ेगी। बहुत अच्छा टेस्ट आता है हींग का बड़ियों में, आप ज़रूर डालिएगा। तो आलू और अदरक को हमने देखिए पीस लिया है ग्राइंडर जार में डालकर। पानी का इस्तेमाल आप जितना कम हो सके करिएगा। और ये मूंग दाल है, मूंग दाल को हमने रात भर भिगो दिया था और अब सुबह हमने इसके सारा पानी निकाल लिया है और इसे भी हम ग्राइंडर जार में पीसेंगे। तो इसमें भी हमें पानी का जितना हो सके कम से कम इस्तेमाल करना है। ज़्यादा पानी होने से आपकी बड़ियाँ अच्छी सी बन नहीं पाएंगी। ये देखिए इस तरह से आपको पीस लेना है। मैंने जितनी कोशिश की है बहुत कम से कम पानी का यूज़ किया है। इस तरह से हमें इसे पीस लेना है। तो ये मूंग दाल बैटर हमारा तैयार है और जो आलू का बैटर हमने बनाया था, पीसा था, उसे भी हम डाल लेंगे। साथ में हम इसमें हींग ऐड कर लेंगे और बस हमें इसे अच्छे से फेंटना है। तो फेंटना बहुत ज़रूरी है, करीब दस मिनट आप इसे ज़रूर फेंटिएगा जब तक कि आपके ये बैटर है फ्लफी सा हो जाए, तभी आपकी बड़ियाँ बहुत अच्छी सी बनेंगी और सब्जी भी बहुत अच्छे से गलेगी। अगर आप इसे नहीं फेंटेंगे ना तो सब्जी में बड़ियाँ फिर गल नहीं पाती हैं अच्छे से। इस वजह से आपको फेंटना बहुत ज़रूरी है। तो करीब दस मिनट आप ज़रूर लीजिएगा। आप किसी चम्मच से फेंट सकते हैं या आप चाहें तो हाथ का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और अच्छे से सब चीज़ें मिलाकर आपको इसे बढ़िया सा फेंट लेना है। बहुत अच्छी, बहुत स्वादिष्ट इसकी सब्जी होती है फ्रेंड्स। पापड़ के साथ भी इसकी सब्जी बनती है, वो भी रेसिपी मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। तो देखिए ये थोड़ा हिस्सा मैंने अलग रख लिया है, इसमें मैं मेथी के पत्ते डालूंगी। अब इन बड़ियों को बनाने के लिए देखिए मैंने प्लास्टिक का ऐसा बैग बनाया है, पाइपिंग बैग। ये कोन टाइप से आप बड़ी सी प्लास्टिक लेकर बना लीजिए और इसके साइड के हिस्से देखिए हमने टेप से चिपका दिए हैं। इस तरह का बैग बनाने से हमारी बड़ियाँ बहुत जल्दी ही बन जाएंगी। और अब इसमें हम अपना बैटर भर लेंगे। तो जो धनिया पत्ते वाला है वो बैटर मैं पहले इसमें डाल रही हूँ। हाथ से भी आप तोड़ सकते हैं, पर ये बैग से हमारा काम बहुत आसान हो जाता है। तो देखिए ये बैटर मैंने धनिया पत्ती इसमें डाला है। बहुत ज़्यादा धनिया पत्ती मैंने नहीं डाली है, मेथी के पत्तों का ज़्यादा इस्तेमाल किया है। धनिया पत्ती वाले में धनिया पत्ती कम है। इस तरह से बैग में हम भर लेंगे और उसके बाद हमें सारी बड़ियाँ बनाकर तैयार कर लेनी है। तो देखिए मैं जिस तरह से बैग में भर रही हूँ ऐसे भर लीजिए।
और इसके बाद ऊपर का हिस्सा हम इस तरह से बंद कर देंगे और नीचे अब हमें जितनी बड़ी हमें मंगोड़ियाँ बनानी है उतना बड़ा हम कट कर लेंगे। और देखिए कितनी फटाफट से आराम से हमारी मंगोड़ियाँ बनकर तैयार हो जाएंगी आलू और मूंग दाल की। इस तरह से इस तरह की छोटी छोटी बड़ियाँ आप बना लीजिए। मौसम आप चेक कर लीजिएगा, जब भी बनाना हो, अच्छी सी धूप खिली हो तभी ये सब अच्छे से बन पाता है और दो दिन करीब इन्हें ज़रूर लगता है सूखने में। तो फ्रेंड्स, मेरी ये रेसिपी आप सबको कैसे लगी है कमेंट बॉक्स पर ज़रूर लिखिएगा। और मेरे चैनल पर नए हैं तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। ये देखिए इस साइड हमने मंगोड़ी बना ली है, ये मेथी की है और इस साइड वाली जो हम धनिया पत्ती की बनाए हैं ये सब हमारी बनकर तैयार हो गई है। और दिन भर आप इसे धूप में छोड़ दीजिए, बढ़िया सी धूप में। रात में आप इसे कपड़े से ढक सकती हैं और दूसरे दिन फिर से हमें धूप दिखाना होगा। तो देखिए हमारी मंगोड़ियाँ एकदम सूख कर तैयार हो गई हैं और पूरी बनकर तैयार है। अब बस हम इसे किसी कंटेनर में, एयरटाइट कंटेनर में भरकर साल भर के लिए हम स्टोर करके रख सकते हैं। और जब आपकी इच्छा हो तब आप सब्जी बनाकर खाएं। बहुत ही टेस्टी इसकी सब्जी बनती है, ज़रूर ट्राई कीजिएगा फ्रेंड्स। और इसे स्टोर करके रख लीजिए और अगर लंबे समय तक रख रहे हैं तो कभी-कभी दो तीन महीने में एक बार इसे आप धूप दिखा लीजिएगा, इससे ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होंगी। और एंजॉय कीजिए आलू और मूंग दाल की बड़ियाँ। और मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड्स।